Hello everyone, welcome to WsCube Tech, myself Deep और हम लोग पढ़ रहे हैं C Programming. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं थोड़े से आ, अलग, थोड़ा सा एडवांस और ले लेते हैं हम लोग कि जब हम लोग structure को पास करना चाहते हैं एक function से दूसरे function में या उसको रिटर्न करना चाहते हैं तो कैसे लिखें और क्या लिखें। ठीक है, तो चलिए ये भी कर लेते हैं, ये बड़ा काम का है दोस्तों। पासिंग और रिटर्निंग ये अगर आप सीख जाते हो किसी भी function के लिए तो आप समझ लें कि आपने बहुत ज़्यादा अच्छा कुछ सीखा है। बहुत ही कंफ्यूजिंग होती है और बहुत ही काम की होती है। और जब प्रैक्टिकल जब आप किसी कंपनी में काम करेंगे तो बस यहाँ पर यही होता रहता है, पैरामीटर पास करो वहाँ से रिटर्न करो, पैरामीटर पास करो वहाँ से रिटर्न करो, मोस्टली काम यही होता है। कुछ function ऐसा होता है जो आप तो कभी बनाते ही नहीं, बने बनाए मिलते हैं, उस केस में आप ये करते हो। तो मान लो अगर आपको उस केस में structure पास करना पड़ रहा है या फिर आपको structure रिसीव हो रहा है उस केस में, तो काम कैसे करेंगे इसको आप अच्छे से देख लें। तो बहुत आसान है, जिस तरह से हम लोग वेरिएबल पास करते हैं, जिस तरह से हम लोग एरे पास करते हैं, उस तरह से हम लोग structure पास करते हैं। कैसे करते हैं दोस्तों, उसके लिए मैं एक छोटा सा program बनाता हूँ। मैंने लिखा इंटीजर मेन, ठीक है, एक structure बना लेते हैं ना, पहले पहले structure बना लेते हैं। structure लिखा मैंने struct डेमो, ठीक है। इसके अंदर मैंने दो वेरिएबल ले लेता हूँ, सिंपली छोटे छोटे से दो वेरिएबल ले लेता हूँ, ठीक है, और इसको एक खत्म कर दिया। फिर इसके बाद में मैंने लिखा है इंटीजर मेन, ये हमारा मेन function हो गया, ठीक है दोस्तों। और लास्ट में इसको कर देंगे रिटर्न जीरो। और यहाँ पर मैं एक function ले लेता हूँ जिसको मैं पास कर सकूँ या वहाँ से कुछ रिसीव या रिटर्न कर सकूँ, ठीक है। और ये हो गया हमारा एक function खत्म। तो सबसे ऊपर हमारे पास में डेमो है, देन हमारे पास में हेलो है और देन हमारे पास में मेन है। मैंने इसलिए इसको बीच में बनाया ताकि क्या होता है कि अब डायग्राम बनाने में आसानी हो, ठीक है। और आप चाहते हो कि सर कोई भी कहीं भी लिखें तो आप इसकी डिक्लेरेशन दे दीजिएगा आप इसका। तो शुरुआत मेन से हुई और जैसे हम लोग यहाँ से हेलो को कॉल करते हैं दोस्तों, ठीक है, तो ये कहलाता है कॉलिंग विदाउट पैरामीटर। और अगर यहाँ से मैं कोई वैल्यू भेजूँ फाइव, ठीक है, जैसे या फिर आप तो यहाँ फाइव भेज सकते हो या फिर आप ऐसे भी भेज सकते हो, ए बना ए की वैल्यू फाइव की और ए को पास कर दिया, इसका मतलब ए की वैल्यू फाइव को यहाँ पर पास किया जा रहा है और यहाँ पर किसी ना किसी वेरिएबल उसको पकड़ना पड़ेगा। तो जिस तरह की वैल्यू उस तरह के वेरिएबल को यहाँ बनाना पड़ता है। उसी तरह से दोस्तों अगर आपने यहाँ पर एक structure वेरिएबल बनाया है, कैसे बनाएंगे, नाम लिखेंगे struct डेमो और नाम हमने बनाया डी वन, क्या बनाया डी वन। अब डी वन को इनिशियलाइज कर लेते हैं हम दोस्तों, या डी वन में दो ही चीज़ है ना, तो मैं डाल देता हूँ डी वन के ए में डाल दिया मैंने फाइव और डी वन के बी में मैंने डाल दिया फाइव पॉइंट फाइव, ठीक है। तो इस तरह से हमारे पास में एक डी वन बन चुका है। डी वन के अंदर दो एलिमेंट बनेंगे ए और बी, जिसकी वैल्यू मैंने यहाँ से फाइव और फाइव पॉइंट फाइव सेट कर दी है।
फाइव और फाइव पॉइंट फाइव, ठीक है। फिर आपने यहाँ से क्या पास करना है, डी वन। तो जाहिर सी बात है अगर डी वन पास कर रहे हो तो डी वन एक structure है, इसके अंदर दो मेंबर चल रहे हैं, तो आपको भी सेम टाइप का structure यहाँ पर लेना पड़ेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर कैसे लेंगे structure वेरिएबल, अगेन यहाँ लिखेंगे struct, struct लिख दिया आपने, इसको नाम लिखना है डेमो, और आप यहाँ पर ले ले डी टू। तो क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर डी वन के अंदर जो भी होगा उसकी कॉपी किसमें बन जाएगी, डी टू में। तो इसका तरह मतलब, इसका मतलब डी टू भी ऐसा बन गया है, ए और बी, ठीक है। तो डी टू के ए में क्या आएगा, जो डी वन के ए में है वो कॉपी हो जाएगा। तो ये फाइव हो गया और ये हो जाएगा हमारे पास में फाइव पॉइंट फाइव। तो इस तरह से आप इनकी वैल्यू को पास कर सकते हो, ठीक है। तो पास तो कर ही लिया, साथ साथ उसको हम लोग प्रिंट भी कर लेते हैं या फिर उसके अंदर कुछ चेंजेस भी कर लेते हैं। तो ये हमारा बन गया डी टू, यहाँ तक क्लियर है। फिर मैंने लिखा डी टू का जो ए है, डी टू का जो ए है उसमें मुझे डालना है टेन, तो आपने यहाँ पर क्या कर दिया, टेन कर दिया, तो ये वैल्यू मॉडिफाई हो रही है। डी टू के बी में आपने डाल दिया टेन पॉइंट फाइव, तो यहाँ क्या आ गया दोस्तों, यहाँ आ गया टेन पॉइंट फाइव, ठीक है। तो ये हो गया। अब चाहे तो इसको हम लोग कुछ और काम कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं, जो भी चाहे, बट मैं क्या करूंगा, मैं रिटर्न करना चाहूंगा, तो मैं क्या लिखूंगा, रिटर्न, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, जब आप रिटर्न लिखते हैं तो आप यहाँ पर जिस तरह की वैल्यू लिखेंगे आपको टाइप उस तरह का लेना पड़ेगा। तो मैं यहाँ लिखता हूँ, मैं डी टू को रिटर्न करना चाहता हूँ, तो डी टू का टाइप क्या है, डी टू का टाइप क्या है, तो आप कहेंगे सर डी टू का टाइप है struct डेमो, ठीक है। तो वो टाइप बना लीजिए। तो यहाँ से क्या होगा, पूरा का पूरा डी वन बनाया, डी वन को कॉपी किया डी टू में, डी टू के अंदर आपने जो भी मॉडिफिकेशन करने थे या उसको प्रिंट करना था, जो भी काम करना था आपने किया, और लास्ट में आप चाहते हो कि डी टू को रिटर्न कर दें, तो डी टू का जो टाइप है वो आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा। अगर यहाँ पर इंट, इंट जैसे फाइव या टेन होता तो आप यहाँ पर इंट लिखते हैं, फाइव पॉइंट फाइव होता तो आप यहाँ पर डबल या फिर फ्लोट लिखते हैं। उस तरह से अगर मैं डी टू की बात करूँ तो डी टू का जो भी टाइप है वो आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा। तो यहाँ से आ जाएगा। तो यहाँ हमें कैप्चर जरूर करना पड़ता है, याद रखें दोस्तों, चाहे वेरिएबल कैप्चर करो चाहे कुछ भी कैप्चर करें, आपको यहाँ पकड़ना जरूर पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे एक ले लेता हूँ डी थ्री, क्या लेता हूँ, डी थ्री, ठीक है। तो जो भी वैल्यू आएगी वो डी थ्री में चली गई, करेक्ट है। नाउ अब हमने प्रिंट किया है, प्रिंट एफ, मैं एक, एक साथ दोनों को प्रिंट कर देता हूँ, परसेंट डी परसेंट एफ, और ये डी वन का, सॉरी डी थ्री का ए कॉमा डी थ्री का बी। तो जैसे ही आपका यहाँ से डी टू की वैल्यू आएगी, वो डी टू की वैल्यू किसमें चली जाएगी, डी थ्री में चली जाएगी। तो डी थ्री भी कैसे बन जाएगा दोस्तों, ऐसे बन जाएगा, ठीक है। और यहाँ से जो वैल्यू है टेन वो इसमें आ जाएगी, टेन पॉइंट फाइव वो इसमें आ जाएगी। और जैसे आप इसको प्रिंट करेंगे तो आपको टेन मिलेगा और टेन पॉइंट फाइव क्योंकि एफ है तो इसके पीछे वो पाँच जीरो लगा देगा, तो आपको ये आउटपुट मिलने वाला है।
तो दोस्तों बहुत ही छोटा है, बहुत ही ईजी काम है, क्योंकि ये हम लोग बहुत बार कर चुके हैं। बस आपको ये समझाना था कि अगर आपको किस तरह से पास कर सकते हो, किस तरह से फिक्स वापस वैल्यू रिटर्न कर सकते हो। उसके बाद में करना क्या है वो तो आपकी प्रॉब्लम आपको बताएगी। अगर कहीं आपको ऐसी रिक्वायरमेंट लग रही है तो आपको पास करना और रिटर्न करना आपको मैंने बता दिया है। तो आई होप आपको ये वीडियो भी थोड़ा सा अच्छा लगा होगा, थोड़ा मज़ा भी आया होगा इसमें। बहुत ही ईजी है, छोटे छोटे टॉपिक बचे हुए हैं। तो Structure जो है कोई बड़ी चीज़ नहीं है दोस्तों, ये सिर्फ एक हवा है। मतलब लोग कहते हैं बहुत बड़ा है, बहुत कॉम्प्लेक्स है। अरे यार इससे ईजी तो कुछ है ही नहीं, कुछ नहीं, इससे वो सिर्फ वेरिएबल जैसा है। अगर आपने वेरिएबल के लिए सब कुछ सीख लिया है, ठीक है, और एरे के लिए सब कुछ सीख लिया, तो Structure में तो कुछ बचा ही नहीं है। बस आपको एक बार रिवाइज भी हो रहा है, प्लस आपको थोड़ा सा समझ में भी आ जाएगा। तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आ रही होगी। नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ दोबारा मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू.